हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम क्लास 9 की इंग्लिश communicative बुक से पोम नंबर 5 पढ़ने वाले हैं, जिसका टाइटल है oh I wish I had looked after me teeth, और ये पोम लिखी है पैम आयर्स ने। इस वीडियो में हम इसका explanation जानेंगे और जो लिटरेरी डिवाइसेस यूज हुए हैं उन्हें भी हम डिस्कस करेंगे। तो पोएम स्टार्ट करने से पहले हम ये जानते हैं कि आखिर इसमें क्या है। इस पोएम में बेसिकली पोइट ने बात की है उन सभी मिस्टेक्स की जो इन्होंने चाइल्डहुड के दौरान किया। लाइक जब उनकी मदर उन्हें कहा करती थी कि अपने दांतों की देखभाल करो, उन्हें क्लीन रखो टाइम टू टाइम, तो पोइट ने उस वक्त उनकी बात नहीं सुनी। बट अब जबकि वो एक मैच्योर लेडी हो चुकी हैं, तब उन्हें समझ में आ रहा है कि जो भी उनकी माँ उन्हें कहा करती थी वो सही था, और वो सभी मिस्टेक्स वो हमें बताती हैं जो उन्होंने कमिट की थी अपने चाइल्डहुड के दौरान, जिसकी वजह से आज उनके दांतों का बहुत ही बुरा हाल हो चुका है। So let us start this poem. Oh I wish I had looked after me teeth. Me teeth इस टर्म का मतलब यहाँ पे है क्या? My teeth. तो पोइट यहाँ पे रिग्रेट कर रही हैं बेसिकली अपनी चाइल्डहुड मिस्टेक्स की, और वो कहती हैं कि काश मैंने अपने दांतों की देखभाल की होती। And spotted the perils beneath. Perils का मतलब है डेंजर्स और स्पॉटेड का मतलब है आइडेंटिफाई करना या पता लगाना। वो कहती हैं कि काश मैंने अपने दांतों की देखभाल की होती और जो डेंजर्स थे छुपे हुए उन्हें वक्त रहते ही पहचान लिया होता है। कौन से डेंजर्स? दांतों से रिलेटेड कैविटीज के। All the toffees I chewed, और वो याद कर रही हैं अब उन सभी टॉफीज के बारे में जो वो बहुत ही चबाया करती थी, खाया करती थी। And the sweet sticky food, और वो उसके बारे में भी सोच रही हैं, उस फूड के बारे में भी सोच रही हैं जो स्टिकी हुआ करता था, जो स्वीट हुआ करता था। होता क्या है, जब हम स्टिकी फूड खाते हैं तो वो हमारे दांतों पे चिपक जाता है, और अगर वो स्वीट हुआ तब तो वो और ही ज़्यादा खतरा हमारे दांतों के लिए होता है, अनलेस एंड अनटिल हम उसे क्लीन कर लें खाने के बाद। Oh I wish I had looked after me teeth. Oh again यहाँ पे वो रिग्रेट कर रही हैं, काश मैंने अपने दांतों की देखभाल की होती। अब यहाँ पे हम बात करते हैं राइमिंग स्कीम की इस स्टैंजा के। तो पहला यहाँ पे देखिए क्या है term at the end of this sentence, teeth. So if we call it A, तो बीनीथ ये मैच कर रहा है, ये राइम कर रहा है ए के साथ, तो ये भी ए हो जाएगा। Chewed, it is not matching, तो हम इसे कहेंगे बी। और फूड मैच कर रहा है बी से, तो ये भी हो जाएगा B. And teeth here is matching with A, तो ये हो जाएगा ए। तो इसका राइम स्कीम हो जाता है A A B B and then A। और बाकी के फिगर्स ऑफ स्पीच की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे देखिए एस, इस लाइन में, लाइन नंबर 4 में एस साउंड यहाँ पे नियर बाय वर्ड्स में रिपीट हुआ है, तो यहाँ पे हो जाता है एलिटरेशन फिगर ऑफ स्पीच। कहीं भी इस तरीके से अगर consonant sound near by words पे रिपीट होते हैं तो वहां हम मानते हैं कौन सा फिगर ऑफ स्पीच, एलिटरेशन। तो यहाँ पे क्या है, alliteration. I wish I had been much more willing. अब वो यहाँ पे फिर से रिग्रेट कर रही है कि काश मैं अपनी दांतों की हेल्थ में इंटरेस्टेड होती। When I had more tooth there than filling, जब मेरे पास हेल्दी दांतों की संख्या फिलिंग्स के कंपैरिजन में ज्यादा थी, अगर उस वक्त मैं इंटरेस्टेड रहती अपने दांतों की हेल्थ में तो मैं क्या करती, to pass up gob stoppers. तो गॉब स्टॉपर्स को मैं पास करती, अवॉइड करती खाना। गॉब स्टॉपर्स क्या होते हैं, लार्ज हार्ड स्वीट, ये एक मीठी चीज है, मीठी खाने की चीज है, इसे मैं अवॉइड कर सकती थी। From respect to me choppers, choppers यहाँ पे है दांत। कहती है मैं अपने दांतों की रिस्पेक्ट कर सकती थी और जो हार्ड स्वीट चीजें मैं खाया करती थी उन्हें मैं अवॉइड कर सकती थी। And to buy something else with me shilling, और ये क्या है, शिलिंग, शिलिंग है एक करेंसी। और वो कहती हैं कि अपनी पॉकेट मनी को यूज करके मैं जो ये सभी मीठी चीजें खाया करती थी मैं इन्हें अवॉइड कर सकती थी और उनकी जगह मैं कुछ और खरीद सकती थी अपने पैसों से। अब अगर हम बात करते हैं राइम स्कीम की, तो इस स्टैंजा का भी राइम स्कीम सेम ही है। इस पोम के जितने भी स्टैंजाज हैं उनके राइम स्कीम सेम ही है। अब हम फिगर्स ऑफ स्पीच की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे देखिए टी साउंड रिपीट हुआ है यहाँ पे सेकेंड लाइन में, तो यहाँ भी क्या हो जाएगा, एलिटरेशन, फिगर ऑफ स्पीच, यहाँ भी एलिटरेशन हो जाएगा। अब हम आगे बढ़ते हैं। When I think of the lollies I licked, जब मैं सोचती हूँ उन सभी लॉलीपॉप्स के बारे में जो मैं लिक किया करती थी बचपन में, and the liquorice all sorts I picked, और वो सभी लिकरिस, लिकरिस क्या है यहाँ पे, शुगरी स्वीट्स, ये भी मीठी चीजें ही हैं, चॉकलेट्स, कैंडीज, इसी से related. Sherbet dabs big and little, sherbet dabs होते हैं टाइनी स्वीट्स, और छोटी मीठी चीजें भी मैं खाया करती थी जो कि कभी बड़ी हुआ करती थी कभी छोटी हुआ करती थी। All that hard peanut brittle, और मैं सभी hard sticky food, sweet food जो कि ब्रिटल हुआ करते थे, मीन्स हार्ड हुआ करते थे, पीनट की तरह, वो सभी मैं खाया करती थी। My conscience gets horribly pricked, pricked का मतलब क्या है यहाँ पे, डिस्टर्ब। अब मेरा जो कॉन्शियस है, मेरी जो अंतरात्मा है, अब वो बहुत ही ज्यादा डिस्टर्ब्ड हो जाया करती है जब मैं इन सभी के बारे में सोचती हूँ जो मैं बचपन में खाया करती थी बिना अपने दांतों के बारे में सोचे, मैंने ये सब खाया और अब ये वक्त आ गया है कि मेरे पास हेल्दी दांतों से ज़्यादा क्या है, फीलिंग्स हो गई हैं। इस स्टैंजा में भी राइम स्कीम की अगर हम बात करते हैं तो सेम ही है, ए फिर A and B and B and then again here we have A। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया सभी स्टैंजाज के राइम स्कीम इस पोम में सेम है। और यहाँ पे भी एक हमें इंस्टेंस मिल जाता है एलिटरेशन का। यहाँ पे एल साउंड देखिए रिपीट हुआ है फर्स्ट लाइन में। Then she says, oh I showed them the toothpaste all right. फिर वो कहती है नहीं, कभी कभी मैंने उन्हें टूथपेस्ट दिखाया था। I flashed it about late night, और लेट नाइट्स को मैं फ्लैश यानी कि मूव it very quickly और फटाफट मैं ब्रश किया करती थी। But up and down brushing and poking and fussing didn't seem worth the time I could bide. लेकिन यहाँ पे मिस्टेक क्या वो करती थी, अप एंड डाउन ब्रशिंग जो कि एक प्रॉपर वे है ब्रश करने का, वो नहीं करती थी। एंड पोकिंग एंड फसिंग वो नहीं किया करती थी। फसिंग होता है treating with a lot of attention, यहाँ पे तो अटेंशन नहीं पे किया करती थी वो अपने दांतों पे, मीन्स बहुत ही ध्यान से उन्हें क्लीन नहीं किया करती थी। ब्रश तो करती थी बट फटाफट काम खत्म किया करती थी। क्यों? क्योंकि उन्हें दांतों पे टाइम देना वर्थवाइल नहीं लगता था, यूजफुल यहाँ पे नहीं लगता था। क्या लगता था? यूजलेस, क्योंकि उन्हें लगता था मेरे दांत तो हेल्दी हैं और मैं बाइट कर सकती हूँ, मैं तो खा सकती हूँ उनसे आराम से, तो मुझे इतना ज़्यादा परेशान होने की क्या ज़रूरत है। इस स्टैंजा का भी राइम स्कीम वही है, A then A then here B and B then again A. So now we are here, next stanza, if I had known I was paving the way, अगर मुझे पता होता कि मैं एक ऐसा रास्ता तैयार कर रही हूँ, paving the way का मतलब यहाँ पे है अपने फ्यूचर में मैं कुछ ऐसी तैयारी कर रही हूँ, कुछ बना रही हूँ, मेक कर रही हूँ, to cavities, caps and decay, मैं क्या किसका रास्ता बना रही हूँ, कैविटीज का, कैप्स का, डिके का। कैप होता है दांतों की कैपिंग की जाती है जब यहाँ पे आप इमेज में देख सकते हैं, अगर वो वीक हो जाते हैं तो उनकी कैपिंग करके उन्हें थोड़ी स्ट्रेंथ प्रोवाइड की जाती है, ये प्रोसेस। डिके का मतलब है स्पॉइलिंग, दांत खराब हो जाना, सड़ जाना। The murder of fillings, injections and drillings, I had have thrown all me sherbet away. फिर वो कहती हैं अगर मुझे पता होता कि मैं ये सारी स्टिकी चीज़ें खा के, मीठी चीज़ें खा के और अपने दांतों की प्रॉपर ब्रशिंग ना करके अपने लिए कैविटीज़ को इनवाइट कर रही हूँ, कैप्स को इनवाइट कर रही हूँ और दांतों के सड़ने को इनवाइट कर रही हूँ। और सबसे बड़ी बात, मर्डर ऑफ फिलिंग्स। ये जो फिलिंग का प्रोसेस होता है, कैविटीज़ की फिलिंग का प्रोसेस होता है, अगर आप में से किसी ने करवाया हो तो आपको पता होगा कि ये काफ़ी पेनफुल प्रोसेस होता है। तो पोइट ने यहाँ क्या कहा है, मर्डर ऑफ फिलिंग, कि जो फिलिंग की तकलीफ है वो एक मर्डर के जैसे होती है। इंजेक्शंस एंड ड्रिलिंग्स, और इंजेक्शंस भी लगाए जाते हैं और ड्रिलिंग भी होती है दांतों को प्रॉपर फॉर्म में लाने के लिए फिलिंग से पहले। I had have thrown all me sherbet away, अगर मुझे ये सब पता होता कि ये सब होगा मेरे साथ तो मैंने अपने सारे के सारे वो स्टिकी कैंडीज दूर फेंक दिया होता। अब इस स्टैंजा की बात करें तो इसका भी राइम स्कीम जो है वो सेम है। और अगर हम फिगर्स ऑफ स्पीच की यहाँ पे बात करते हैं तो आप देखिए यहाँ पे सी रिपीट हुआ है, तो यहाँ भी क्या हो जाता है, एलिटरेशन। और यहाँ पे हमें एक और फिगर ऑफ स्पीच मिलता है, वो है यहाँ पे पर्सोनिफिकेशन, क्योंकि मर्डर ऑफ फिलिंग बोला गया है तो यहाँ पे फिलिंग को पर्सोनिफाई किया गया है एज ए फिलिंग क्या है, मर्डरर है। तो यहाँ पे हमें फिगर ऑफ स्पीच क्या मिल जाता है, पर्सोनिफिकेशन। पर्सोनिफिकेशन वहां होता है जहां पे इनएनिमेट चीजें या फिर एनिमल्स को हम पर्सन लाइक कैरेक्टर्स देते हैं। So I lay in the old dentist chair. अब पोएट कहती हैं अब देखो क्या सिचुएशन आ गई है, मैं इस वक्त कहाँ हूँ, ओल्ड डेंटिस्ट की चेयर में मैं लेटी हुई हूँ। And I gaze up his nose in despair. And I gaze, gaze का मतलब है लुक या फिर stare, up his nose in despair, और मैं होपलेसनेस की सिचुएशन में उसकी नोज को स्टेयर कर रही हूँ। मीन्स कि जब आप लेटे होते हैं डेंटिस्ट की चेयर में तो आपको जो उनके फेस का पार्ट नजर आ रहा होता है वो नोज होता है जनरली। डिस्पेयर क्योंकि वो होपलेस इसलिए क्योंकि अब और कुछ ऑप्शन नहीं है उनके पास, जो गलतियां उन्होंने की हैं उसका भुगतान तो करना ही है। And his drilling it do whine, और जो ड्रिलिंग वो मेरे दांतों की कर रहे हैं मैं उसकी आवाज, वाइन यहाँ पे क्या है, कंप्लेनिंग क्राई साउंड, जो साउंड आ रहा है वो मैं सुन सकती हूँ। In these molars of mine, जो कि वो मेरे मोलर्स में ड्रिलिंग कर रहे हैं। मोलर्स होते हैं ग्राइंडिंग टीथ हमारे, वो मैं आवाज सुन सकती हूँ। Two amalgam he'll say for in there, और फिर अभी वो क्या कहने वाले हैं कि दो अमेलगम की जरूरत है फिलिंग के लिए। यहाँ पे अमेलगम क्या है, a mixture of mercury and silver. इन दो सब्सटेंसेस का यूज करके एक अमेलगम, एक मिक्सचर बनाया जाता है जो कि दांतों में फिल किया जाता है जब कैविटीज होती हैं। तो अगर हम राइम स्कीम की बात करते हैं तो इस स्टैंजा का भी सेम टू सेम है राइम स्कीम।
Now here we are, how I laughed at my mother's false teeth. अब वो कहती है कि मुझे अब याद आता है कि कैसे मैं अपनी माँ के फॉल्स टीथ पे हंसा करती थी। फॉल्स टीथ यहाँ पे होते हैं जो डेंचर बनवाए जाते हैं, जब लोगों के दांत बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं तो वो ऐसे आर्टिफिशियल डेंचर्स यूज़ करते हैं। As they foamed in the waters beneath, जब वो उसे क्लीन किया करती थी तो फोम जैसा निकला करता था, बबल्स निकला करते थे पानी के अंदर। बीनीथ मीन्स नीचे, कि किस तरीके से बबल्स निकला करते थे उनके दांतों से, आर्टिफिशियल दांतों से। मैं हंसा करती थी। But now comes the reckoning. Reckoning means judgement. और वो पोएट कहती हैं अब जो है जजमेंट का वक्त आ चुका है। It's me they are beckoning. Beckoning का मतलब है कॉलिंग। अब मेरे पे सेम टू सेम सिचुएशन आ गई है। मैं अपनी मदर के फॉल्स टीथ पे तो हंसा करती थी जब वो उन्हें क्लीन करती थी, बट अब सेम सिचुएशन मेरे पे आ गई है। कहते हैं ना किसी का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए, क्योंकि हमें क्या पता कि कब वो सेम सिचुएशन हमारे पे भी आ जाए। Oh I wish I had looked after me teeth. और इनमें भी पोइट यही रिग्रेट करी है, काश मैंने अपने दांतों की देखभाल की होती, अपने माँ की बात मानी होती। राइम स्कीम इस स्टैंजा का भी सेम है, वो है A A then B and B then again A. अगर हम थीम की बात करते हैं तो इस पोम का एक थीम ये भी हो सकता है कि किस तरीके से जो यंग जनरेशन होती है वो अपने पेरेंट्स की बातों पे ध्यान नहीं देती है। जब पेरेंट्स उन्हें कुछ समझा रहे होते हैं, उन्हें कुछ अच्छी बातें बता रहे होते हैं, तो वो उसे अवॉइड करते हैं, सुनना अवॉइड करते हैं, उन्हें वो पसंद नहीं आता है और वो जनरली मजाक उड़ाते हैं। बट जब वो मैच्योर हो जाते हैं, जब वो खुद इस एज में पहुंच जाते हैं कि वो अच्छा और बुरा समझने लगे, तब उन्हें जाके रियलाइज होता है कि जो मेरे पेरेंट्स मुझे समझा रहे थे वो बेसिकली मेरी ही वेलबींग के लिए था। That was all about this poem. Thank you everybody for watching.